Hello guys and welcome back to my channel Anupriya. Guys आज मैं आपके लिए लेकर आ गई हूँ एक नेचुरल फेस ग्लोइंग रेमेडी, जिसे यूज़ करने के बाद आपकी स्किन नेचुरली ग्लो करेगी, शाइन करेगी एंड आपकी स्किन ब्राइटन बनेगी। सो गाइस, इस रेमेडी को बनाने के लिए मैंने जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं वो बिल्कुल ही नेचुरली है एंड ये आपको घर पे ईजिली अवेलेबल हो जाएंगे। सो, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस रेमेडी को बनाना। सबसे पहले मैंने यूज़ किया है coconut oil वन टीस्पून। आप चाहो तो प्योर coconut oil भी यूज़ कर सकते हो। अब मैंने लिया है थोड़ा सा पतंजलि एलोवेरा जेल। देन मैं यूज़ कर रही हूँ हाफ टी स्पून ग्लिसरीन। सारे मिक्सचर को अच्छी तरीके से मैं मिक्स कर लूँगी इवनली, जब तक कि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी गाढ़ी ना हो जाए। यह आपकी स्किन को टाइटन बनाएगा, वाइटन बनाएगा एंड आपकी स्किन को शाइनी एंड ग्लोई भी बनाएगा। अब मैं इसे अपने हाथों पर अप्लाई करके डेमो बता रही हूँ आपको। आप चाहो तो इसे अपने फेस पर इस टाइप से अप्लाई कीजिए, जैसे कि ये शाइन आपके हाथों पर दे रहा है वैसी ही शाइन ये आपके फेस पर भी देने वाला है, क्योंकि हमने इसमें coconut oil भी मिलाया है, जिससे कि ये हमारी स्किन को नरिश करेगा, हमारी स्किन को हेल्दी रखेगा, अंदर से भी हमारी स्किन को हेल्दी रखेगा। हमने इसमें ग्लिसरीन एंड एलोवेरा जेल भी मिक्स किया है, जिससे कि ये हमारी स्किन को नरिश करेगा, हमारी स्किन को ग्लो देगा, हमारी स्किन को शाइनियर बनाएगा, ब्राइटर बनाएगा। सो गाइस, इसे आप हफ्ते में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए एंड अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। आपको मेरी रेमेडी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। सो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय।